अपनों की शादी बनाएँ और भी यादगार। गोमती नंदन पैलेस और मंगलम मैरिज गार्डन, रहने खाने की उत्तम व्यवस्था, हॉल एवं गार्डन दोनों उपलब्ध हैं। उत्तम कैटरिंग सुविधा, पार्किंग की सुविधा, खूबसूरत डेकोरेशन। स्थान है वीर सावरकर वार्ड, बीना जिला सागर, मध्य प्रदेश। जी हाँ मित्रों, जल्द संपर्क कीजिएगा होटल गोमती नंदन पैलेस और मंगलम मैरिज गार्डन।
नमस्कार, मैं हूँ समीर खान और आप देख रहे हैं NEWS OF HUNTERS। देश और प्रदेश में सम्मान पाने के बाद बीना के शॉर्ट मूवीज के मशहूर कलाकार शमीम खान को पूर्व मंत्री प्रभु सिंह ने अपने गृह निवास पर शॉल एवं श्रीफल देकर सम्मानित किया। कार्यक्रम में कांग्रेस के कई कार्यकर्ता मौजूद रहे। देखिए बीना से पुष्पेंद्र राजा की खास रिपोर्ट।
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
क्या है, शमीम खान जी को मैं बहुत बरसों से जानता हूँ और <clears throat> उनकी रुचि बाहरी जो लघु फ़िल्में बनाने का कार्य होता है उनमें इनकी बहुत रुचि है। इनको प्रदेश और देश स्तर पर इस लघु फ़िल्में बनाने के कारण फ़िल्म जगत से जुड़े लोगों और इस प्रकार की सहायता इस प्रकार के संगठनों द्वारा इनको अनेक को इनको मतलब प्रशस्ति पत्र दिए गए हैं। तो मैंने भी सोचा कि शमीम भाई को जब भोपाल से, झांसी से, प्रदेश के अन्य जगहों से जब इनको प्रशस्ति पत्र मिले हैं तो मैं क्यों ना हमारे क्षेत्र की इस ऊर्जावान व्यक्ति को, ऐसे व्यक्ति को जो फ़िल्म इंडस्ट्रीज में आगे बढ़ने की कोशिश कर रहा है, उनके उत्साहवर्धन के लिए हमने भी ये कोशिश की है कि उनका हम सम्मान करें ताकि हमारे बीना और बुंदेलखंड का नाम फ़िल्म जगत में भी आगे बढ़े।
हम खड़े हैं बीना में। हमारे बीना के एक कलाकार हैं, उनको बहुत सम्मान मिले हैं हर शहर से। आज उनसे बात करते हैं।
असल में क्या है कि इंसान को दो टाइम सबसे ज़्यादा अपने अपनों की ज़रूरत पड़ती है। जब वो बहुत ज़्यादा दुखी हो या जब वो सबसे ज़्यादा खुशी हो। तो जब मेरे को प्रदेश लेवल पे जब पुरस्कार मिलता था तो मुझे लगता था कि मेरे अपनों में ये खुशी बांटी जाए।
मीडिया और पत्रकारों का मैं आभारी हूँ कि उन्होंने पत्रकार, अपनी पत्रकारिता से मेरे क्षेत्र में इस बात को पहुँचाई, लोगों तक ये बात पहुँची। हर बार एक कसक रह जाती थी कि सम्मान मेरे को प्रदेश लेवल से मिला है, कैबिनेट मंत्री से मिला है, अमिताभ बच्चन के साड़ू भाई हैं राजीव वर्मा जी, उनके द्वारा मुझे सम्मानित किया गया है। झांसी में बुंदेलखंड फ़िल्म फेस्टिवल में मुझे सम्मानित किया गया। सिर्फ़ बीना से कोई भी नेता या कोई संगठन या कोई ऐसा व्यक्ति सामने नहीं आया या जनप्रतिनिधि कि वो मुझे अपना समझ के मुझे प्रोत्साहित करे। आज पहली बार दाऊ ने पूर्व मंत्री श्री प्रभु सिंह ठाकुर जी ने मुझे वो अपनापन का जो एहसास था उसकी पूर्ति करी, बुलाकर मुझे यहाँ पर सम्मानित किया और मेरा हौसला बढ़ाया। बहुत खुशी हुई कि आज मुझे लगा कि मेरे शहर में भी मेरी कद्र है। मैं इस दाऊ के द्वारा किए गए सम्मान समारोह का मैं उनका आभारी हूँ और मैं सदैव उनका ऋणी रहूँगा।
आपने अभी तक कितनी फ़िल्में बनाई हैं और कितनी फ़िल्मों का सम्मान अवार्ड मिला मिला है?
मैंने अभी लगभग सोलह फ़िल्में बनाई हैं, कुछ गाने भी हैं और चार फ़िल्मों में लगभग अवार्ड मिला है मान लीजिए। 2019 में एक फ़िल्म थी दो चाहत। 2019 में short film festival Rambha talkies Bhopal में रखा गया था। राजीव वर्मा जो अमिताभ बच्चन के साड़ू भाई हैं, वो उस वक्त चीफ गेस्ट बन के आए थे। तो उस वक्त शॉर्ट फ़िल्म फेस्टिवल का अवार्ड मेरे को 2019 में मिला। 2020 में मिनी आईफा अवार्ड माननीय कमलनाथ जी के द्वारा आयोजित किया गया था। तो उसमें पीसी शर्मा तत्कालीन कैबिनेट मंत्री थे, वो आए थे। तो वो विज्ञाश्री होटल भोपाल में हुआ था। तो 2020 में मिनी आईफा अवार्ड मेरे को 2020 में श्री पीसी शर्मा जी कैबिनेट मंत्री द्वारा मेरे को मिला। 2021 में अभी ये बुंदेलखंड फ़िल्म फेस्टिवल रखा गया, वहाँ पर भी मैंने एक फ़िल्म लगाई थी सलीम की राखी, उसका सिलेक्शन हुआ। तो अभी बुंदेलखंड फ़िल्म फेस्टिवल से भी मेरे को अवार्ड मिला है। उसी क्रम में अभी जो हर साल एनुअल अवार्ड होता है मध्य प्रदेश लेवल पे, तो 28 तारीख को विज्ञाश्री होटल में रखा गया था वो अवार्ड समारोह। तो एक अवार्ड अभी हमारे को वहाँ पर मिला है, वो सलीम की राखी के लिए। इस तरह से हमारे को अभी तक चार अवार्ड मिल चुके हैं, लगातार तीन साल से हमें अवार्ड मिल रहे हैं। एक फ़िल्म और अभी लगी हुई है, पापा आपने मेरे लिए किया ही क्या है। आजकल की जनरेशन के ऊपर है कि बच्चे लोग माँ बाप से लगातार ये कहते रहते हैं कि आपने क्या किया है, उनके बच्चे देखो ये कर रहे हैं वो कर रहे हैं, और आप, आपने जो किया इतना तो सभी लोग करते हैं। इस महँगाई में और एक परिवार को पालना और उसके बाद में वो बच्चों के लिए अपने खुशियों का जो है गला घोंट के बच्चों के लिए समर्पित होना एक माँ बाप, हर माँ बाप कर रहे हैं। मैं जब ये ऐसा सुनते हैं तो थोड़ी उनको तकलीफ़ होती है। उसी आधार पर एक मैंने फ़िल्म बनाई थी, पापा आपने मेरे लिए किया ही क्या है, वो उज्जैन में उस फ़िल्म को दिखाया जाएगा फेस्टिवल है वहाँ पर भी। हो सकता है कि अगर वहाँ ये फ़िल्म भी चल गई तो एक अवार्ड वहाँ से भी मिल जाए।
बीना से न्यूज़ हंटर के लिए पुष्पेंद्र सिंह ठाकुर।